नमस्कार साथियों, Suryanagari Unique Law Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं उर्मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। जैसा कि आपने एक लेक्चर देखा था जिसमें अपन ने चैप्टर छः सिक्स की छोटी सी एक स्टोरी सुनी थी, ठीक वैसे आप चैप्टर सेवन crpc को लेकर बात करेंगे। crpc का चैप्टर सेवन जो है वो बात करता है थिंग्स के लिए, यानी सिक्स में हमने पर्सन्स को बुलाया और सेवन में हम आपको थिंग्स को बुला रहे हैं, क्योंकि आपने मान लीजिए रामपुर चाकू से मर्डर किया तो चाकू भी चाहिए, मान लीजिए आपने फॉर्जरी की तो आपके पास डॉक्यूमेंट होंगे वो भी हम आपसे मंगवाएंगे, तो उसको लेकर हम बात करेंगे। तो आज आपसे आपको ये पता चलेगा कि समन सिर्फ पर्सन्स के लिए नहीं होता है, समन जो है थिंग्स के लिए भी हो सकता है। वारंट केवल व्यक्तियों के लिए नहीं होता है, वारंट जो है वो थिंग्स के लिए भी हो सकता है। पर कैसे होता है, आइए चर्चा करते हैं। तो चैप्टर सेवन कहता है process to compel the production of things. पहला बात करता है समन, कहाँ से कहाँ तक करेंगे हम समन को, तो कहता है सेक्शन नंबर 91 से 92। सेकंड कहता है सर्च वारंट, 93 से लेकर बात करेगा 98 तक। और देन आता है जनरल प्रोविजन, 99 से लेकर बात करेगा 102, 101 तक। और देन आता है मिसलेनियस 102 से 105 तक। बड़ा काम का सेक्शन है, यहाँ से प्री के क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं। JLO के लिए भी हम बात करेंगे, क्योंकि JLO में जब आप सिलेबस देखते हैं तो वहाँ पे आपने एक चीज़ नोट की होगी, उसमें लिखा होता है कि crpc और सीपीसी उतना पढ़ना है जितना कि एक JLO को काम आता है। तो जब आप JLO बन जाते हैं और आप ऑफिस से बैठते हैं तो वहाँ पे आप अपने ऑफिस को रिप्रेजेंट करते हैं। कहाँ पे जाके रिप्रेजेंट करते हैं? कोर्ट में। तो आपको टाइम, यू नो, आप एक लीगल ऑफिसर है और आप अपने ऑफिस को लीगल एडवाइस देते हैं। तो जब लीगल एडवाइस देते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए, अब ऐसा प्रोविजन है, अब आगे ऐसा प्रोसीजर चलेगा। मान लीजिए आपका पैनल एडवोकेट काम नहीं कर रहा है तो आप उसको सजेशन कैसे देंगे? आपको नॉलेज होगा तभी तो आप सजेस्ट करेंगे, नहीं तो आप कर नहीं पाएंगे। ठीक है, तो जिस तरह से हमने पढ़ा समन, समन किस किस को भेजा हमने, हमने चैप्टर नंबर सिक्स में सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन तक समन भेजा। कहाँ तक भेजा? सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सेक्शन नंबर सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन। क्यों ये लिखा? अपने को रिकॉल करने के लिए कि यस, इससे पहले भी मैंने समन पढ़ा था। और कहाँ पढ़ा था मैंने समन? सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन। वो किसके लिए था? पर्सन्स के लिए। कहाँ पे गया? पर्सन के लिए। तो वहां आपने एक चीज नोट की है कि वहां सिक्सटी वन में क्लियर लिखा था कि समन जो है डुप्लीकेट कॉपी में होगा और कोर्ट के सिग्नेचर होंगे, ठीक है, और कोर्ट की सील लगी होगी। तो वहां पे पुलिस का कोई ऐसा रोल नहीं बताया कि पुलिस समन भेजेंगे। आपको एक चीज समझ में आई? सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन में कहीं पर भी ये नहीं कहा कि पुलिस समन भेजेगी, जबकि जब कभी भी अगर पुलिस थाने में हमने एफआईआर दर्ज करवाई और कोई इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करनी है, किसी पर्सन को बुलाना है, इन प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पुलिस भी समन भेज सकती है, लेकिन ऐसा प्रोविजन तो crpc के सेक्शन सिक्सटी वन से सिक्सटी नाइन में है ही नहीं। वो तो कोर्ट समन भेजती है, पुलिस लेकर जाती है। लेकिन अगर मान लीजिए पुलिस को करना है तो, तो पुलिस क्या करती है? तो पुलिस समन नहीं भेजती है अकॉर्डिंग टू crpc। तो पुलिस क्या करती है, याद करो, सेक्शन नंबर 41 ए क्या पढ़ा था आपने? सेक्शन नंबर 41 ए। और पुलिस क्या भेजती है? नोटिस। याद आया? पुलिस सूचना भेजती है कि आपके ऊपर ऐसा ऐसा केस है, आप कृपया करके आइए। याद आया? नोटिस भेजती है पुलिस, ठीक है। पर यहाँ हम देख रहे हैं कि थिंग्स को मना, मंगानी है तो, तो यहाँ पर भी पुलिस समन नहीं भेज रही है। इन्हें crpc पुलिस समन नहीं भेजती है, लेकिन इन प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में सब कुछ है, ठीक है, पुलिस एक्ट में सब कुछ लिखा हुआ है। लेकिन crpc के देखेंगे तो 91 में पुलिस को भी आपसे थिंग्स चाहिए, पुलिस भी, क्योंकि 41 ए क्या कहते हैं, पुलिस आपको बुलाएगी, कोर्ट बुलाए, कोर्ट बुलाती है तो समन भेजती है, पुलिस बुलाती है तो नोटिस भेजती है। ठीक वैसे ही जब कोर्ट को आपसे कोई डॉक्यूमेंट, कोई थिंग्स चाहिए तो कोर्ट भेजती है समन, तो पुलिस क्या देगी? यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक वर्ड लिखा है कि पुलिस आपको देती है एक ऑर्डर। कैसा ऑर्डर? रिटर्न ऑर्डर। देखो दिखा आपको अपने, अन्य चीज को पेश करने के लिए न्यायालय के से समन और आधिकारिक लिखित आदेश भेजता है। तो याद रखना कि जब कभी भी हमें, अ, सेक्शन नंबर 91 कहता है कि जब कभी भी मजिस्ट्रेट को कोई थिंग्स मंगानी है, मजिस्ट्रेट यानी कोर्ट को, जब कभी भी कोर्ट को आपसे कोई थिंग्स मंगानी है तो कोर्ट भेजती है समन, ठीक है। और जब वही चीज आपको पुलिस के द्वारा मंगानी है तो पुलिस देती है रिटर्न ऑर्डर। क्या करती है? लिखित आदेश देती है। ठीक वैसे ही जब पुलिस, कोर्ट को आपको बुलाना है कोर्ट में तो समन भेजती है, और पुलिस को जब आपको बुलाना है तो नोटिस भेजती है। तो ये लिख दो कि बुलाने में समन और नोटिस, और यहाँ पे थिंग्स मंगवाने के लिए तो आपके पास आ जाएगा समन और रिटर्न ऑर्डर, ठीक है। तो आइए निकालिए सेक्शन 91। सेक्शन 91 कहता है समन टू प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट और अदर थिंग्स। दस्तावेज और अन्य चीजों को पेश करने के लिए समन कौन करेगा? जब कभी भी कोर्ट को या पुलिस ऑफिसर को कोर्ट इंक्वायरी ट्रायल के अंदर और पुलिस ऑफिसर को इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी चाहिए तो कोर्ट आपको समन भेजेगी और पुलिस ऑफिसर आपको रिटर्न ऑर्डर। उसमें लिखा होगा कि आपको किस टाइम पर कौन से प्लेस पर ये थिंग्स लेकर आपको अपीयर होना है, ठीक है। जब हम सबसेक्शन 1 पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग की बत्ती जलाओ। यहाँ पे समन किसके लिए भेजा? थिंग्स के लिए। यहाँ पे आपको लिखित ऑर्डर थिंग्स के लिए। तो आप जब थिंग्स लेकर आते हैं तो क्या उसके साथ साथ ही हम आपकी एविडेंस भी ले सकते हैं? हम आपकी एविडेंस भी ले सकते हैं वकीला? हमने समन भेजा थिंग्स के लिए, ठीक है, आप थिंग्स लेकर आ गई, तो क्या उसी समन के थ्रू मैं आपकी एविडेंस भी ले सकती हूँ? वकीला ले सकती हूँ।
Yes, ma'am.
कौन से सेक्शन में?
Ma'am, 167.
167 कौन सा?
Indian Evidence.
इंडियन एविडेंस एक्ट 167 तो बेटा क्या है, खत्म हो रहा है। इम्प्रॉपर इंजेक्शन और रिजेक्शन की, इम्प्रॉपर एडमिशन और रिजेक्शन की बात।
नहीं नहीं ma'am 162.
फिर 162 वो तो डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा है। मेरा सवाल ये है कि जब समन केवल डॉक्यूमेंट के लिए भेजा है और डॉक्यूमेंट आप लेकर आते हैं तो क्या उस केस में हम आपकी भी एविडेंस ले सकते हैं? मनाली, मनाली, और कोई बताएगा?
Ma'am one thirty nine.
यस, किसने बोला अभी 139?
Ma'am वकीला।
तो पहले गलत कैसे कर दिया
मैम कंफ्यूजन हो गया।
है ना? हाँ, तो हमारा Indian evidence act section number 139 कहता है कि जब केवल समन डॉक्यूमेंट्स के लिए भेजे हैं और आप आए तो हम आपकी एविडेंस नहीं लेंगे। हाँ, इसके अलग अलग प्रोविजंस भी है। सीपीसी में कहता है कि हमने सिर्फ थिंग्स के लिए भेजे, आप आ गए और आप रेडी हैं, तो सेक्शन नंबर 30 सीपीसी कहती है कि हम आपका एविडेंस भी ले सकते हैं और क्या बोलते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स भी ले सकते हैं। ठीक है, तो वकीला का आंसर पहले गलत था, लेकिन सोचने पर उसको याद आ गया 139 में कहा है कि जब समन मिलता है सिर्फ थिंग्स के लिए तो हम आपके एविडेंस नहीं ले सकते। देन आता है सबसेक्शन 2। सबसेक्शन 2 कहता है कि आप स्वयं हाजिर होने के बजाय किसी, क्योंकि देखो सबसेक्शन 2 में लिखा है कि हमने समन थिंग्स के लिए भेजा है तो आपको आने की जरूरत नहीं, आप किसी और के मार्फत भी जो है आप वो थिंग्स भेज सकते हैं। ठीक है, तो सबसेक्शन 2 में अंडरलाइन कीजिए, किसी और के थ्रू भी भेजा जा सकता है। ऐसा कैसा प्रोविजन हम कहाँ पढ़ते हैं? हम सीपीसी में भी पढ़ते हैं। सीपीसी में कहाँ पढ़ते हैं? लिखो ऑर्डर नंबर 16, ऑर्डर नंबर 16 वहां पर भी पढ़ते हैं हम। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। सबसेक्शन 3, कौन सी चीज नहीं मंगाई जाएगी, यानी सेक्शन 91 कहाँ अप्लाई नहीं होगा? इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन 123 और 124, क्योंकि वो स्टेट की बात करता है, वो स्टेट के कम्युनिकेशंस की बात करता है, और जब तक आपका डिपार्टमेंट का हेड आपको परमिशन नहीं देगा ये वहाँ अप्लाई नहीं होगा। साथ ही साथ बी कहता है कि कोई भी पोस्ट ऑफिस है, कोई भी डाकघर है, कोई भी तार है, टेलीग्राम है, वहाँ पर भी ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसके लिए सेक्शन 92 अलग से बना हुआ है। तो सेक्शन 91 प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स के समझने के लिए इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से काम का होता है कि सम्मन कौन जारी कर सकता है, थिंग्स के लिए आप आप आते हो तो आपके एविडेंस भी ले सकते हैं या नहीं। अब आता जो अपना प्री का क्वेश्चन है वो आता है सेक्शन 92 से। कहाँ से आता है आपका प्री का question? Section 92, very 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 important है और बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आइए सेक्शन 92 की तरफ चलते हैं। 92 दो बातें कहती है, फिर से आपको कितनी बातें बताती है? दो। पहला कहता है कि आपको लेटर और टेलीग्राम, पहला प्री का सवाल, लेटर और टेलीग्राम कौन सा सेक्शन है? 92। कई सेक्शन में इस क्वेश्चन आ चुके हैं। सबसेक्शन 1 में बाहर निकालो, किस किस को बाहर निकालोगे? डीएम को, सीजेएम को, सेशन कोर्ट को और high court को, चारों को बाहर निकाल दिया। DM, CJM, session court, high court. सिर्फ यहाँ बाहर निकालने के लिए कहा है, वहां जाके निकालना मत कि मैडम ने कहा बाहर निकालो, नहीं नहीं, यहाँ ये आपको याद रहेगा। ठीक है, तो DM, CJM, session court, high court, इन चारों में से कोई भी डाकघर को, टेलीग्राम ऑफिस जो भी है उनको कह सकता है कि आपके पास जो भी पोस्ट आई है, जो भी टेलीग्राफ आया है, जो हमारे क्या बोलते हैं मैटर से रिलेटेड है, तो आप हमें दे दीजिए, तो वो दे देगा। ठीक है, देने का अधिकार, मांगने का अधिकार किसका? इन चारों का। और इन चारों में से कोई भी मांगेगा तो उनको देना पड़ेगा, वो डिनाई नहीं कर सकते। यहाँ पे आर्टिकल 21 राइट टू प्राइवेसी का वायलेशन नहीं होगा। ठीक है, सबसेक्शन 2 में बाहर निकालो, सबसेक्शन 2 में बाहर निकालो, कौन कौन है देखो, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बाहर निकालो, Executive magistrate, judicial magistrate, police commissioner और पुलिस सुप्रिंटेंडेंट। चार जन है ना, देखो कौन कौन से चार हैं। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, पुलिस कमिश्नर है और पुलिस सुप्रिंटेंडेंट है। ये जाते हैं इन्वेस्टिगेशन करने, वहां पे चीजें मिलती है, ये वहां चीजें देख सकते हैं, उनको वहां पे रोका के रख सकते हैं, पर ये मांग नहीं सकते। इनको मांगने के लिए सबसेक्शन 1 के पास जाना पड़ेगा, इनमें से किसी से ऑर्डर लाना पड़ेगा। तो क्या कहा, इन चारों में से कोई भी मंगवा सकता है, पर इन चारों को मंगाने का अधिकार नहीं है। यही आपका प्री का क्वेश्चन है। तो JLO में 92 से 100% क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। तो इसको अंडरलाइन कर दीजिए, 100% बनता है। अब है ना, ये जो लिखा ना अपने लेटर्स, टेलीग्राम्स, इस लेटर से रिलेटेड एक सेक्शन और पढ़ते हैं, और वो भी पता सेक्शन बेस्ड क्वेश्चन आता है। कौन सा सेक्शन पढ़ते हैं, ऑब्लिक करके लिखो, आगे पढ़ाऊंगी मैं आपको, crpc सेक्शन 182, इसके साथ ऑब्लिक करके लिखो 182। और सबसे बड़ी सरप्राइज पता क्या है, ये दोनों ही सेक्शन टाइटल बेस आते हैं। एक पूछता है कि procedure to letters and telegram, और एक पूछता है कि लेटर्स और टेलीग्राम से रिलेटेड जो ऑफेंस कमिट होते हैं उनकी ट्रायल कहाँ की जाएगी। तो दोनों सेक्शन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो 91 क्या कहता है आपका, 91 कहता है समन्स टू प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट और थिंग्स, और 92 कहता है आपके पास procedure as to letters and telegrams. तो यहाँ पे अपना ये वाला टॉपिक खत्म हो जाता है, ठीक है, ये वाला एक टॉपिक खत्म हो जाता है, इसको लिख दो IMP। अब आता है सर्च वारंट। आपने कई बार सुना होगा सर्च वारंट के बारे में। JLO के अंदर प्री का पेपर आता है, मेन नहीं आता है। अगर मेन का आता है जैसे RJS के अंदर या दूसरे जुडिशरी में, तो 93 अपने आप में देखो क्वेश्चन ही है। इधर देखो, when search warrant may be issued, ये खुद ही क्वेश्चन है और ये 6 नंबर का क्वेश्चन भी आ जाता है, लेकिन अपने JLO में तो है नहीं। अब JLO में यहाँ से क्वेश्चन आता है और वहां बच्चे गड़बड़ कर देते हैं। करे क्वेश्चन आ जाओ। 93 कहता है सर्च वारंट कौन जारी कर सकता है। क्या कहता है 93 कहता है सर्च वारंट कौन जारी कर सकता है। तो बात आती है आपके पास, क्वेश्चन आता है हमें लेटर्स और टेलीग्राम के लिए सेक्शन 93 के अकॉर्डिंग सर्च वारंट कौन जारी कर सकता है। Number A DM, number B high court, number C session court और नंबर डी आता है हमारे पास ऑल ऑफ द अबव। 90% बच्चों के ये गलत हो जाता है। क्वेश्चन एक बार फिर से बोल रही हूँ, सेक्शन नंबर 93 के अकॉर्डिंग लेटर्स और डागर के लिए, पार्सल के लिए कौन जो है सर्च वारंट जारी कर सकता है। पहला डीएम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, दूसरा high court, तीसरा सेशन कोर्ट, चौथा ऑल ऑफ द अबव। अपने अपने आंसर चैट बॉक्स में फटाफट लिखो।
एक्चुअली ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है ये मॉर्निंग में जो JLO की क्लास चल रही है वो टू इन वन हो रही है, तो ये JLO पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोगों की क्लास चल रही है, आप लोग उसे ज्वाइन कर सकते हैं। जहाँ से आप लोग ज्वाइन करेंगे वहीं से हम आपको कंटिन्यू करेंगे। मान लीजिए आप ज्वाइन करते हो तब तक crpc चैप्टर 8 आ गया तो 1 से 7 आपका वापस करवाया जाएगा, तो उसकी आप चिंता ना करें, तो आप इसको अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये एक स्मार्ट स्टडी है और कहीं ना कहीं आपको रिकॉल करने में बहुत हेल्प करती है, क्योंकि पूरा तो आप हर रोज पढ़ते हो और पूरा पढ़ने के चक्कर में कभी भी आप कोई भी कॉम्पिटिशन क्लियर नहीं कर पा रहे हो। ये आपके लिए इतना फायदेमंद है कि उतना ही पढ़ेंगे जितना JLO पॉइंट ऑफ व्यू से काम का है, ताकि उसको आप रिवाइज कर सकेंगे। ठीक है, तो देखते हैं चैट बॉक्स पे क्या क्या आंसर आए हैं, किस किस ने आंसर लिखे हैं। बी, बी, सी, अच्छा, और जल्दी करो जल्दी करो। 93 के अकॉर्डिंग सर्च वारंट कौन जारी कर सकता है? फिर से वकीला का आंसर आया ए, ए, मनाली ने ए लिखा, वकीला ने भी ए लिखा, बाकी का क्या गड़बड़िया हो रही है बेटा? इसका आंसर है ए। क्या आंसर है इसका? ए। कैसे पता चला? एक बार देखो 93 का सबसेक्शन 3 देखो, 93 का सबसेक्शन 3 देखो, इसमें लिखा है देखो, nothing contained in this section shall authorize any magistrate other than a district magistrate or chief judicial magistrate to grant a warrant to search for a document, parcel or other thing, the custody of the postal or telegram authority. Clear? इसलिए इसका आंसर है ए, डीएम, क्योंकि यहाँ पे दो ही नाम लिखे बेटा, या तो डीएम लिखा हुआ है और या फिर सीजीएम लिखा हुआ है, दूसरा कोई लिखा हुआ ही नहीं। और यहाँ पे क्योंकि हम क्या लगाते हैं, हम लगाते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिमाग और हम याद करते हैं सेक्शन 92, और 92 में तो लिखा है high court भी कर सकता है, सेशन कोर्ट भी कर सकता है, डीएम भी कर सकता है। इसके चक्कर में क्वेश्चन लोगों के गलत हो जाता है। मोस्ट ऑफ बच्चे इसको ऑल ऑफ द अबव करके आ जाते हैं, जो हमें नहीं करना है। हमें सिर्फ उतना ही ध्यान देना है जितना हमारे कानून में लिखा है। कानून से आगे हम बढ़ना ही नहीं, हम होते कौन है जो कानून से आगे बढ़े, तो हमें बस उतना ही करना है जितना कि हमारे लॉज में लिखे हुए होते हैं। ठीक है, चलिए आइए 93 सबसेक्शन 1। 93 सबसेक्शन 1 कहता है कि सर्च वारंट कब जारी किया जाएगा। सबसेक्शन 1 कहता है कब करेंगे, जब हमने 91 और 92 में आपको वारंट जारी करा, उसके बाद भी आपने हमें जो है डॉक्यूमेंट प्रोवाइड नहीं कराए, तो उस केस में हमें सर्च वारंट जारी करना पड़ता है। तो ए में अंडरलाइन कर दीजिए 91 और 92 की पालना न करने पर। उसी का बी कहता है, अंडरलाइन करो, जब कोर्ट को ये बात पता ही नहीं है कि किस पर्सन के पोजीशन में है, जब कोर्ट को ये बात पता ही नहीं है कि किस पर्सन के पोजीशन में वो थिंग है, तो सर्च वारंट जारी करेंगे, ढूंढेंगे किसके पास है। और सी में अंडरलाइन करो कि हमें उस इंक्वायरी और ट्रायल में इंस्पेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरत है, तो हम आपकी सर्च वारंट जारी करेंगे। सबसेक्शन 2 कहता है, सबसेक्शन 2 में लिखो, हम उस कंप्लीट प्रीमाइजेस के लिए या उसके किसी पार्ट के लिए सर्च वारंट जारी कर सकते हैं।
होल प्रीमाइजेस के लिए या उसके किसी एक भाग के लिए भी कर सकते हैं। हिंदी वाले पूरे के पूरे परिसर के लिए या किसी एक भाग के लिए भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए सर्च वारंट भाटी भवन के लिए, तो भाटी भवन पूरे के लिए हो सकता है, या भाटी भवन के सबसे लास्ट कमरा है तो ओनली लास्ट कमरे के लिए भी जारी किया जा सकता है। और सबसेक्शन 3 कहता है in case of document, parcel, other things कौन सर्च वारंट जारी कर सकता है? डीएम और सीजेएम। इसका मतलब जो ऑर्डिनरी अपना मजिस्ट्रेट है वो नहीं कर सकता है। तो 91 कहता है समन जारी करो डॉक्यूमेंट के लिए, तो 92 कहता है लेटर और टेलीग्राम के लिए, तो 93 कहता है सर्च वारंट कब जारी किया जा सकता है। 94 कहता है हम उस प्लेस की तलाशी लेंगे। कौन से प्लेस की तलाशी लेने वाले हैं? तो सेक्शन 94 में देखो कुछ बातें लिखी हुई है। यहाँ से प्री का एक क्वेश्चन बनता है, क्या लिखा है देखो, उस स्थान की तलाशी जिसमें चुराई हुई संपत्ति, कूटरचित दस्तावेज, एक वर्ड और ऐड करो हिंदी वाले, आपत्तिजनक वस्तुएं। देखो यहाँ पे लिखी हुई चुराई हुई संपत्ति तो लिखी हुई है, फिर देखो यहाँ पे कूटरचित दस्तावेज भी लिखा हुआ है, इसमें एक वर्ड ऐड करो आपत्तिजनक वस्तुएं, ठीक है। इंग्लिश वाले search of place suspected to contain stolen property लिखी हुई है, फोर्ज डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, एक और ऐड करो ऑब्जेक्शनेबल आर्टिकल्स, ऑब्जेक्शनेबल आर्टिकल। अब आपके पास तीन चीजें हो गई, क्लियर। स्टोलन प्रॉपर्टी कहाँ पढ़ते हैं? ipc सेक्शन 410 से 414, ठीक है। फोर्ज डॉक्यूमेंट कहाँ पढ़ते हैं? 463 में फोर्जरी करते तब, ठीक है। और ऑब्जेक्शनेबल आर्टिकल्स कहाँ पढ़ते हैं? 292 में पढ़ते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले 94 का पहला सवाल कि उस प्लेस की जहां पे तीनों चीजें अवेलेबल है, तीन में से कोई चीज अवेलेबल है, कौन वारंट जारी करेगा? तो बाहर निकालते हैं 94 से डीएम, एसडीएम और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट। तो ये पहला प्री का सवाल है कि 94 में कौन सर्च वारंट जारी करेगा? डीएम, एसडीएम और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट। ये डीएम और एसडीएम कहाँ पढ़ते हैं अपन लोग? डीएम और एसडीएम ये कहाँ से निकल के आए? सेक्शन नंबर ट्वेंटी, 20 से निकल के आए ना, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट आता है, फिर उनमें से किसी को डीएम बनाते हैं, उनमें से एसडीएम बनाते हैं, और बताते हैं ना सेक्शन 6 में एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से निकल के आते हैं डीएम एसडीएम वही, ठीक है, और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट है। अब सवाल ये आता है कि इन्होंने सर्च वारंट जारी कर दिया, कर दिया। अब अगला क्वेश्चन आता है कि सेक्शन 94 में इनमें से कौन जो है सर्च करेगा? A above the rank of sub inspector, below the rank of sub inspector, above the rank of constable, below the rank of constable, above the rank of head constable, below the rank of head constable. इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो अंडरलाइन कीजिए above the rank of constable. तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बने, पहला सर्च वारंट कौन जारी करेगा? डीएम, एसडीएम, फर्स्ट क्लास, और सर्च करने जाएगा कौन? तो आप लिखो above the rank of constable, above the rank of constable. ऐसे हम पहले पढ़ चुके हैं, कहाँ पढ़ा? सेक्शन 53, याद करो 53 मेडिकल करानी थी, आप पढ़ा था ना, जो कि not below the rank of sub inspector, याद है, उप निरीक्षक की पंक्ति से नीचे का नहीं होना चाहिए। तो ऐसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं।
तो यहाँ गए कांस्टेबल। अब कांस्टेबल क्या करेगा, ये बाकी का हमारे लिए कोई काम का नहीं होता है जेलो पॉइंट ऑफ व्यू से, बस इतना पता होना चाहिए कि हाँ कि भाई उस प्लेस पे जाएगा, वहाँ पे तलाशी करेगा, वहाँ पे जो भी चीज़ें पाई जाएगी वो ले लेगा, मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर देगा। ठीक वैसे ही जैसे कि सेक्शन 47। तो 94 से अपना इतना ही क्वेश्चन बनता है, तो बाकी पूरा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। फिर 95 very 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 important है, यहाँ से प्री का सवाल हर एग्जाम में बनता है। क्या कहता है 95 देखो, power to declare certain publication forfeited and to issue search warrant for the same. कुछ प्रकाशनों के संपत्त होने की घोषणा करना और उनकी तलाशी वारंट जारी करना। डिक्लेरेशन कौन करेगा? State government. डिक्लेरेशन कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट। लिखो राज्य सरकार। अब तक देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, डीएम, एसडीएम, है ना, first class, CJM, session court, high court. 95 में हम क्या पढ़ रहे हैं? स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, तो अंडरलाइन कीजिए, स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगा, जब भी उसको लगता है कोई न्यूज़पेपर या कोई डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके अंदर 124 ए ipc यानी सेडिशन हुआ है, 153 ए देश के धर्म मूल वंश के आधार पर, 153 बी देश के अखंडता के बारे में, 292 ऑब्जेक्शनेबल आर्टिकल वो है ना अश्लील साहित्यों के बारे में, 293 यंग पर्सन से आप अश्लील साहित्य करवाते हो, और 295 ए यानी धर्म के नाम पर आप विचार विमर्श करते हो, गाली गलौज करते हो एटसेट्रा। इनसे रिलेटेड अगर आप कोई भी तरह का कोई भी डॉक्यूमेंट आप बनाते हो जिससे देश के आंतरिक शांति भंग होती है, तो क्या करेंगे? तो देखो अंडरलाइन कीजिए, पुलिस ऑफिसर उसे अभिग्रहित कर सकता है। पुलिस ऑफिसर वो डॉक्यूमेंट्स आपसे क्या कर दे, फॉरफीचर कर लेगा। ठीक है, और कोई मजिस्ट्रेट कौन करेगा? एनी मजिस्ट्रेट। क्या पर यहाँ पे क्या वर्ड यूज किया गया? एनी मजिस्ट्रेट। किससे कहेगा? अंडरलाइन करो, not below the rank of sub inspector. Underline करो, not below the rank of sub inspector. Hindi वाले अंडरलाइन करो, उप निरीक्षक की पंक्ति से नीचे का नहीं होगा, उसको तलाशी वारंट देंगे, वो तलाशी वारंट लेके आपके वहां आ सकता है और जांच कर सकता है। अब मेरा सवाल आता है, इससे पहले हमने कहाँ कहाँ पढ़ा था not below the rank of sub inspector? इससे पहले कहाँ कहाँ पढ़ा था? कौन बताएगा? ये पूनम के घर पे सुबह सुबह लाइट चली जाती है, गजब का स्ट्रगल है बेटा। ओके, कौन बताएगा? मनाली बताएगी, रिंकू बताएगी? हमने कहाँ कहाँ पढ़ा था not below the rank of sub inspector? उप निरीक्षक की पंक्ति से नीचे का ना हो, कहाँ कहाँ पढ़ा था? नेहा, तेजस, नेहा, तेजस, बताओ बताओ जल्दी बताओ भाई। अभी थोड़ी देर पहले तो मैंने बताया था 53 में पढ़ा था, अभी थोड़ी देर पहले नहीं बोला 53 के अंदर मेडिकल कराते हैं, तो मेडिकल में कौन कहता है not below the rank of sub inspector कहता है। फिर ऑब्लिक करके लिखो सेक्शन 53, यहाँ पे ऑब्लिक करके लिखो सेक्शन 53। और मैंने और इसके साथ एक और नाम भी लिया था मैंने आपका, 54 ए भी लिया था, वहां पर भी जाके चेक करो, फटाफट चेक करो भाई, 53, 54 ए चेक करो, वहां पर भी लिखा है।
53 ए में not below the rank of sub inspector. तो 53 और 53 ए दोनों में ही हमने पढ़ा था not below the rank of sub inspector, और यहाँ पर भी not below the rank of sub inspector. अब यहाँ पे जो काम करता तो ये तो आ गए दो सवाल, एनी मजिस्ट्रेट जारी करेगा, किसको भेजेगा, not below the rank of sub inspector जो सर्च कराएगा, और कौन डिक्लेयर करके स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि जब 95 में, ध्यान से सुनना, जब 95 में आपकी प्रॉपर्टी को फॉरफीचर कर देते हैं और आप कहते हैं कि मैंने जो भी डॉक्यूमेंट बनाए अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 19 मेरे राइट टू स्पीच में इंक्लूड है, मेरे पास रजिस्ट्रेशन है, मैंने ऐसा कोई गलत छापा ही नहीं है, और आप मेरे राइट, आप मेरा आर्टिकल 19 जो है राइट टू स्पीच और एक्सप्रेशन उसका वॉयलेशन कर रहे हैं, तो उसके अगेंस्ट कहीं तो रेमेडी होनी चाहिए, तो उसकी एप्लीकेशन कहाँ लगेगी? high court में। यही प्री का सवाल है। तो सेक्शन 96 कहता है high court पे करेंगे, ठीक है। तो अपन कल 96 से कंटिन्यू करेंगे क्योंकि 96 बहुत काम का है, ठीक है। तो ये जो रिकॉर्डिंग थी JLO क्लास की थी, जो सुबह सुबह हम लोग पढ़ते हैं, तो आप लोग उसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आज के लिए धन्यवाद।